सब्सक्राइब कीजिए MS Jadoun YouTube चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MS Jadoun YouTube चैनल पर। दोस्तों सबसे पहले आपको ये बता दूं कि ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें। यदि आप इस वीडियो का गलत यूज करते हैं, इस ट्रिक का गलत यूज करते हैं तो उसकी जिम्मेदारी आपकी होगी, हमारे यूट्यूब चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इसलिए प्लीज इस वीडियो का आप किसी भी तरीके से गलत यूज ना करें।
दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप किसी भी ऐप पर अपना फेस लॉक लगा सकते हैं। दोस्तों कोई भी ऐप आप ओपन करेंगे तो दोस्तों वो आपके फेस लॉक से ही अनलॉक होगा, यानी कि आप फेस लॉक लगा सकते हैं किसी भी ऐप के अंदर। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको एक ऐप install करना है। आप देखेंगे ऐप लॉक ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, तो ऐप लॉक सर्च कीजिएगा या आप फेस ऐप लॉक सर्च कर सकते हैं और इस तरीके का जो लोगो हो उस ऐप को आप install कर लीजिएगा। तो दोस्तों अब ये कैसे काम करता है, कैसे आपको इसमें सेटिंग करनी पड़ती है, तो वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एग्री इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको वापस से एग्री पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इसको स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद में अनलॉक माई ऐप इस पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि हमको पहले एनरोलमेंट करना पड़ेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। और दोस्तों यदि आप समझना चाहते हैं तो यहाँ पर समझ सकते हैं, नहीं तो आपको स्किप टू एनरोलमेंट पर क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर इस पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना फेस लगाना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि फेस लॉक आप लगाना चाहते तो अपना खुद का फेस लगाइएगा, मैं आपको बता देता हूं। तो हम अलाउ पर क्लिक कर देंगे। और दोस्तों जब आप यहाँ पर फेस लॉक लगाएंगे तो आपको कुछ वर्ड भी बोलने पड़ेंगे, जैसे कि हाय, हेलो, हाय, कुछ भी वर्ड आप बोल दीजिएगा। तो मैं यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर देता हूं। तो मैं क्लिक करूंगा। अब दोस्तों मैं यहाँ पर ऑडियो रिकॉर्ड इस पर भी अलाउ करना पड़ेगा, क्योंकि हमें बोलना है, तो मैं यहाँ पर इस पर अलाउ कर दूंगा। तो दोस्तों आप देखना ध्यान से, हाय, हेलो, हेलो, हे। तो दोस्तों यहां पर मैंने तीन अलग-अलग वर्ड बोले हैं, तब जाकर के ये यहां पर एनरोलमेंट हुआ है। तो दोस्तों आपको तीन अलग-अलग वर्ड बोलने हैं कुछ भी। अब दोस्तों यहां पर आपको पैटर्न भी सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है choose your alternate method of authentication. तो यहां पर हम पैटर्न चूज कर लेते हैं। तो मैं ये पैटर्न यहां पर चूज कर लूंगा। तो दोस्तों अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको आप यहाँ से हाइड भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है, जैसे कि यहाँ पर पैटर्न रिकॉर्डेड ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो हम इस पर क्लिक कर देंगे।
अब दोस्तों आपको वापस से कंफर्म करने के लिए वो ही पैटर्न डालना है, तो यहाँ पर हमने डाल दिया। अब आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको गो टू एंड्रॉइड सेटिंग और आपको परमिशन देनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ, हम यहाँ पर जाते हैं गो टू एंड्रॉइड सेटिंग पर और दोस्तों यहाँ पर अब आपको क्या करना है, ऐप लॉक पर इसको परमिशन देनी है। तो हमने यहाँ पर परमिशन दे दी है। तो दोस्तों हमने परमिशन दे दी है, अब आपको इस पर क्लिक करना है। तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं congratulation your app lock has been set up successfully. तो ओके गोट इट पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अब आप किस पर face lock लगाना चाहते हैं उस ऐप को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देखेंगे मैं यहाँ पर एक ले लेता हूँ, जैसे कि मैं ये ले लेता हूँ, इस पर मैं क्लिक करूंगा तो दोस्तों अब यहाँ पर आप देखेंगे ये लॉक लग चुका है। तो यहाँ पर आप माई लॉक पर इस पर क्लिक करके, इस पर तो कुछ भी नहीं होगा दोस्तों, तो आप यहाँ पर अपने जो भी जिस भी ऐप पर आपको लॉक लगाना है face lock, उस ऐप को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब दोस्तों हम देखते हैं ये लॉक लगा या नहीं लगा, तो हम यहाँ पर जाएंगे तो ये रहा वो ऐप, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। तो दोस्तों जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर बोलना भी पड़ेगा। तो दोस्तों जैसे ही हम इस ऐप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखना आपके face lock से आपका जो ऐप का लॉक है वो खुल जाएगा। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। हे तो दोस्तों आपने देखा यहाँ पर आपके मोबाइल का लॉक खुल जाता है, आपके जो भी ऐप है उसका लॉक यहाँ पर खुल जाए, क्योंकि दोस्तों ये ऐप पर ही लॉक लगाने वाला ऐप है और ये face lock वाला ऐप है। तो दोस्तों यहाँ पर आप इस तरीके से अपने मोबाइल में जितने भी ऐप है उन पर face lock लगा सकते हैं।